Friends, welcome to Ojasvi English Classes. How are you all? I hope you are all are good. तो फ्रेंड्स, आज का हमारा वीडियो है कुछ सिनोनिम्स को लेकर। देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको बता देना चाहती हूँ कि आप किसी भी चीज़ को हल्के में ना लें। अगर आप tgt या pgt का अपना exam क्लियर करना चाहते हैं तो आप किसी भी चीज़ को हल्के में बिल्कुल नहीं लेंगे, क्योंकि मैं आपको बताना चाहती हूँ कि लास्ट टाइम जो pgt tgt के एग्ज़ाम्स हुए थे ना, उनमें tgt vocabulary थी, जिसकी वजह से बहुत सारे स्टूडेंट्स को जो है निराशा देखनी पड़ी वहाँ पर, क्योंकि लिटरेचर बहुत अच्छा आया हुआ था, बट जो वोकेबुलरी थी ना वो इतनी स्ट्रॉन्ग थी कि बहुत बच्चे उसे नहीं कर पाए थे और इसी की वजह से वो पीछे रह गए थे। तो मेरा बताने का ये पर्पज़ आपको सिर्फ ये है कि आप किसी भी चीज़ को हल्के में ना लें। आप सभी हर एक पक्ष पे आपको, आर्ट पे आपको ध्यान देना है अपनी एजुकेशन के। यदि आप अपना ये पेपर क्लियर करना चाहते हो तो आपको सब कुछ पढ़ना है, ना कि केवल आप लिटरेचर पे ध्यान दें। लिटरेचर तो खैर इंपॉर्टेंट है ही, लेकिन बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस आते हैं और ग्रामर से, वैसे तो सारी ग्रामर से आते हैं, लेकिन पिछली बार ऐसा हुआ था कि ग्रामर से ज़्यादा क्वेश्चन ना आके वोकेबुलरी से बहुत सारे क्वेश्चन आ गए थे और उन्हीं में स्टूडेंट जो है मात खा गए थे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम आज का अपना ये वीडियो। सबसे पहले हमारे पास है बैंडिट। ठीक है, बैंडिट एक नाउन के रूप में इसको यूज़ किया जाता है और इसका मीनिंग होता है डाकू या फिर लुटेरा। सिनोनिम इसका क्या होगा? डेस्पेरेडो होगा, हाईवेमैन, हिजेकर, रॉबर और थीफ। ये तो आपको पता होगा, खैर रॉबर और थीफ तो बैंडिट का, लेकिन desperado and highwayman and hijacker, ठीक है, गनमैन और गैंगस्टर, ये सारे सिनोनिम्स बैंडिट के होते हैं। इसके बाद बैंकरप्ट, ठीक है, बैंकरप्ट एक एडजेक्टिव है, इसको दिवालिया हम हिंदी में इसका मीनिंग बताएंगे। सिनोनिम ऑफ दिस इंसॉल्वेंट है, र्यून्ड है, ठीक है। दिवालिया से मीनिंग आप समझेंगे जो, जिसके पास कंगाल हो जाता है, जो कुछ भी नहीं बचता है, है ना, तो उसको हम दिवालिया कहते हैं। तो इंसॉल्वेंट इसका होता है, र्यून्ड होता है, स्पेंट, बेगर एंड ब्रॉक, टूटा हुआ, ठीक है। तो ये सारे सिनोनिम्स इसके हैं। नेक्स्ट है हमारा बारबरियन। बारबरियन का आपको मीनिंग वैसे पता होगा, सभ्य या गंवार होता है। तो इसके सिनोनिम कौन-कौन हो जाएंगे? बुअर होता है इसका सिनोनिम, इलिटरेट होता है, फिलिस्टाइन होता है और सैवेज, ठीक है। एक चीज़ और फ्रेंड्स, फिलिस्टाइन से यहाँ पे आपको कुछ याद आया होगा, मैथ्यू अर्नोल्ड ने इस टर्म का यूज़ किया है, है ना, सोहराब एंड रुस्तम में। तो फिलिस्टाइन में इन्होंने मतलब फिलिस्टाइन किसके लिए यूज़ किया है, है ना, चलिए पीपल के लिए इन्होंने यूज़ किया था। नेक्स्ट है हमारा बारबरस। तो बारबरस एक एडजेक्टिव के रूप में इसको भी हम यूज़ करते हैं। इसका मतलब होता है अनपढ़ या फिर असभ्य। तो इसके सिनोनिम हो जाते हैं ब्रूटल होता है, क्रूअल होता है, फेरोसस, वल्गर एंड इग्नोरेंट, ये सारे इसके सिनोनिम होते हैं। नेक्स्ट बैरन। बैरन डेजर्ट होता है बैरन से। बैरन का मतलब वैसे आपको पता होगा बंजर होता है, बंजर भूमि, ओके। तो बंजर भूमि जहाँ पे कुछ पैदा नहीं होता है तो उसका डेजर्ट होता है। इसी डेजर्ट में भी कुछ पैदा नहीं होता। फ्रूटलेस मतलब बिना फल देने वाला, तो ये भी डेजर्ट ही होगा या फिर बैरन होगा। इनफर्टाइल जहाँ पे कुछ पैदावार ना होती हो, और ड्राई सूखा हुआ, तो ये सारे बैरन के सिनोनिम होते हैं। इसके बाद बटालियन है। बटालियन से यहाँ पे देखें हम तो बटालियन से सैन्य दल, पलटन या फिर टुकड़ी होती है। आपने सुना भी होगा, आर्मी में होता है ज़्यादातर ये वर्ड यूज़ बटालियन। तो आर्मी या फिर ब्रिगेड या फिर कंपनी या फिर रेजिमेंट इसके सिनोनिम होते हैं। बेनेवोलेंस एक वर्ड है। बेनेवोलेंस का मतलब क्या होता है? दया या परोपकारिता, ठीक है। तो compassion, goodness, sympathy, kindness, okay, ये सारे सिनोनिम इसके होते हैं। कंपैशन क्षमा कर देना किसी को, दया दिखा देना। गुडनेस अच्छाई होती है वैसे तो, लेकिन दया, ये सारे एक ही मीनिंग होते हैं इनके। संपैथी सहानुभूति होती है। इसके बाद है बिट्रे। बिट्रे का मतलब होता है विश्वासघात करना किसी के साथ या किसी के जो सीक्रेट है किसी का उसको मतलब ओपन कर देना, भंडाफोड़ कर देना। तो इसका सिनोनिम हमारे पास आते हैं एबंडन, डेजर्ट, फोरसेक, डिसलाइक या फिर एक्सपोज। एक्सपोज खोल देना, ओपन कर देना किसी के राज को। डिस्क्लोज भी वही होता है, किसी के राज को ओपन कर देना, है ना। तो अब आता है हमारा बिगॉट। बाइगॉट का मतलब होता है कट्टर या फिर हठधर्मी, जो मतलब बहुत टाइट से किसी भी रिलीजन को फॉलो है उसको हम कट्टर या हठधर्मी कहेंगे। तो इसमें आपका आ जाता है डॉगमेटिस्ट आता है, आता है, रिलीजनिस्ट आता है और सेक्सिस्ट आता है, ठीक है। ये सारे हमारे बाइगॉट के होते हैं, आपको याद रखना है। इसके बाद बाइशॉप। बाइशॉप का होता है मीनिंग बड़ा पादरी। पादरी कहाँ पे होते हैं? पादरी चर्च में होते हैं। तो सबसे जो बड़ा पादरी होता है वो वहाँ पे बाइशॉप कहलाता है। ये नाउन के रूप में यूज होता है ये वर्ड। इसके सिनोनिम हमारे पास होते हैं आर्च बाइशॉप भी बोलते हैं इसको और मेट्रोपॉलिटन भी इसको बोलते हैं। इसके बाद आता है ब्लेसफेमस, ठीक है। ब्लेसफेमस ये एक एडजेक्टिव है और इसका मीनिंग होता है ईश्वर की निंदक या फिर पाखंडी होना। तो इरिलीजियस, इरिलीजियस मतलब जो किसी धर्म का पालन न करे, इम्पियस और प्रोफेन और गॉडलेस, ठीक है। ये सारे सिनोनिम हमारे ब्लास्फेमस के होते हैं। इसके बाद है बोयार्ट।
ये आता है हमारा, ठीक है, बायोन्ट। बायोन्ट इसको हम बोलेंगे तो ये होता है प्रसन्न रहना, ठीक है। प्रसन्नचित्त व्यक्ति को हम बायोन्ट कह सकते हैं, एडजेक्टिव के रूप में इसको हम यूज़ करते हैं वर्ड को। तो यहाँ पे ब्राइट, ब्राइट भाई अगर व्यक्ति खुश होगा तो वो ब्राइट करेगा, हमेशा चमकता रहेगा। चीयरफुल भी प्रसन्न होता है, हैप्पी भी प्रसन्न होता है और जॉयफुल भी। ये सारे बायोएंट के हमारे सिनोनिम होते हैं। इसके बाद आता है ब्यूरोक्राफ्ट, है ना। ब्यूरोक्राफ्ट का मतलब होता है कर्मचारी। तो ब्यूरो सॉरी क्रेट है ना, क्राफ्ट नहीं, ब्यूरोक्रेट। ब्यूरोक्रेट एडमिनिस्ट्रेटर हम इसको कह सकते हैं या फिर ऑफिसर भी कह सकते हैं और ऑफिशियल भी कह सकते हैं। इसके बाद आता है ब्रिटल। ब्रिटल एक एडजेक्टिव की फॉर्म में यूज़ होता है वर्ड। इसमें होता है सहज टूटने वाली चीज़, मतलब जिसको तोड़ने में ज़्यादा मेहनत ना करनी पड़े तो वो ब्रिटल होता है, मतलब नो टफ, टफ नहीं होता है। और फ्रेगिल। इसके बाद कैजोल। कैजोल होता है धोखा देना किसी को, बहला फुसला के किसी को धोखा देना, उससे गलत काम करवा लेना, तो इसको हम कॉइक्स कह सकते हैं, ठीक है। फ्लैटर कह सकते हैं, चापलूसी करना, और मिसलीड कह सकते हैं, मिसलीड है ना, किसी को मिसलीड, मिसगाइज अलग होता है, मिसलीड होता है किसी चीज़ को गलत किसी को शिक्षा दे देना, गलत किसी को रास्ते पे भेज देना, मिसलीड होता है। और टेम्प्ट, ठीक है, ये हमारे कैजोल के होते हैं। इसके बाद आता है कैलामिटी। कैलामिटी है दुख या फिर संकट होता है, तो इसके सिनोनिम हो जाएंगे। आ, ये क्या लिखा हुआ है गाइज, एचरसिटी, ठीक है, एडवर्सिटी है ना, ये कभी आ, समझ में नहीं आ रहा था थोड़ा मुझे, तो एडवर्सिटी ये हो दुख या संकट कहते हैं। और कैटास्ट्रोफी हो जाएगा इसमें, डिजास्टर भी दुखिया बहुत जा रहे जो हमारे पास ऊपर संकट आ जाते हैं तो डिजास्टर हम उसको बोलते हैं। और ट्रेजेडी भी, हम जब ट्रेजेडी में हम किसी में फंस जाते हैं, तो ये सारी चीज़ें रिलेट करती हैं, तो ये सिनोनिम इनके हो जाएंगे। इसके बाद आता है हमारा कॉम्यूफ्लेग। कैमोफ्लेग में छल होता है इसका, कैमोफ्लेग का छल करना किसी के साथ, तो सिनोनिम को क्या हो जाएगा इसका, डिसेप्शन हो जाएगा, ठीक है, डिसेप्शन है, डिसगाइज है और क्लॉक है ना। इसके बाद फ्रेंड्स सिमेट्री, ओके, सिमेट्री का मीनिंग होता है, ये एक नाउन है, शमशान या फिर कब्रिस्तान कहते हैं हम सिमेट्री को। तो इसमें क्या, ब्यूरियल ग्राउंड हम इसको कह सकते हैं या फिर चर्च यार्ड। सुना है ना, the An Elegy written in a country churchyard, Thomas Gray की पोएम है, तो वो कब्रिस्तान के ऊपर ही तो है चर्च यार्ड, और इसको ग्रेव यार्ड भी कहते हैं हम। तो सिमेट्री इसको ध्यान रखना है।
इसके बाद है कंपाइल। कंपाइल एक वर्ब है और इसको कहते हैं हम कलेक्ट करना, संग्रह करना किसी चीज़ का। तो इसके सिनोनिम हो जाते हैं एक्युमुलेट। एक्युमुलेट भी इकट्ठा करना होता है, अरेंज प्रबंध करना होता है किसी चीज़ को अरेंज करना, गैदर, गैदर भी इकट्ठा करना होता है, और ऑर्गेनाइज है ना, ऑर्गेनाइज मतलब एक जगह पे सबको जो है ऑर्गेनाइज कर देना। कंसील, कंसील होता है फ्रेंड्स छिपाना किसी बात को। तो ब्यूरी होता है, ब्यूरी, डिस्गाइज छिपाना या हाइड भी छिपाना होता है, या फिर एप्स का। क्रेडिबल, क्रेडिबल एक एडजेक्टिव है और इसका मीनिंग होता है विश्वसनीय, जिस पर हम विश्वास कर सकें। तो ये बिलीवेबल आ जाएगा इसमें सिनोनिम में, रीजनेबल आ जाएगा, है ना, रिलायबल आ जाएगा और सिंसियर। ये सारे मीनिंग सिनोनिम क्रेडिबल के होते हैं। और क्रेडुलस, देखिए क्रेडिबल और क्रेडुलस दोनों सेम ही वर्ड है, मीनिंग है इनके। क्रेडिबल का तो विश्वसनीय हो जाता है, जबकि क्रेडुलस का मतलब जिस पे बहुत आसानी से, बहुत ज़्यादा विश्वास किया जा सके, बहुत आसानी से किया जा सके, तो उसको हम ट्रस्टिंग कहेंगे, अनक्रिटिकल कहेंगे, वाइड आइड कहेंगे, ठीक है। क्रिटिकल, क्रिटिकल की बात करें तो ये चतुर होता है, गुणदोष विवेचक होता है और इसके सिनोनिम हो जाते हैं हमारे पास क्रूशियल, अर्जेंट और वाइटल। ओके, तो ये हमारे कुछ वर्ड्स थे फ्रेंड्स। मैं फिर यही कहूँगी कि आपको हर चीज़ पे ध्यान देना होगा। अगर आपको अच्छा लगता है वीडियो मेरा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि लास्ट तक हम टिकने वाले हैं और हर चीज़ मैं आपको पढ़ाने वाली हूँ। केवल लिटरेचर ही नहीं, ग्रामर भी मैं आपको पढ़ाऊँगी पूरा का पूरा। तो चलते रहिए, चलते रहेंगे आगे तक। Thank you.